फूलों की प्रत्याशा। Fern Hill, Oak, Hunters Lodge, प्रतिष्ठित व्यक्ति, पाइस, डुम्बरनिये, मैकिन्नोन्स हॉल तथा विंडरमियर। ये कुछ पुराने घरों के नाम हैं जो अभी भी एक छोटे भारतीय हिल स्टेशन के बाहरी इलाके में खड़े हैं। इनमें से अधिकांश क्षय और बर्बाद हो गए हैं। ये बेशक बहुत पुराने हैं, अंग्रेजों द्वारा सौ साल पहले बनाए गए थे। जो मैदानी इलाकों की गर्मी से बचना चाहते थे, आजकल हिल स्टेशनों के आगंतुक बाजारों और सिनेमाघरों के समीप रहना पसंद करते हैं और कई पुराने घरों में ओक और मेपल और देवदार के पेड़ों के बीच में वन विलाप, बैंडीकूट, उल्लू, बकरियों और सामयिक चावल बनाई या खच्चर चालक का निवास है। लेकिन इन उपेक्षित हवेलियों के बीच मलबरी लॉज नामक एक साफ सफेदी वाला कुटीर है तथा इसमें कुछ समय पहले तक मिस मैकेंजी नामक एक कुंवारी बुजुर्ग english महिला रहती थी। वर्षों में मिस मैकेंजी बुजुर्गों की तुलना में अधिक बुजुर्ग थी, उसकी आयु अस्सी वर्ष से भी ऊपर थी, लेकिन किसी ने भी इसका अनुमान नहीं लगाया होगा। वह साफ तथा चुस्त थी। वह पुराने जमाने के लेकिन अच्छी तरह से संरक्षित कपड़े पहनती थी। वह सप्ताह में एक बार मक्खन, जैम और कभी कभी ओ डे कोलोन इत्र की एक छोटी बोतल भी खरीद कर लाती थी। वह हिल स्टेशन में तब से रहती है जब वह अपनी किशोरावस्था में थी और यह प्रथम विश्व युद्ध से भी पहले की बात है। हालांकि उसने कभी शादी नहीं की थी, उसने कुछ प्रेम प्रसंगों का अनुभव किया था और वह कल्पना की विशिष्ट कुंठित कुंवारी होने से बहुत दूर थी। उसके माता पिता की मृत्यु हुए तीस वर्ष हो गए थे। उसका भाई और बहन भी मर चुके थे। भारत में उसका कोई संबंधी नहीं था और वह चालीस रुपये मासिक की छोटी पेंशन और उपहार पार्सल जो उसका युवावस्था का मित्र न्यूजीलैंड से उसके लिए भेजा करता था पर रहती थी। अन्य अकेले बूढ़े लोगों के समान उसने एक पालतू जानवर रखा था, एक बड़ी काली बिल्ली जिसका चमकदार पीली आंखें थीं। अपने छोटे से बगीचे में वह डेहलिया, मैक्सिको का रंगीन फूलों का बड़ा पौधा, गुलदाउदी, ग्लदियोली, एक फूलदार पौधा तथा कुछ दुर्लभ ऑर्किड उगाती थी। वह पौधों और जंगली फूलों, पेड़ों, पक्षियों और कीड़ों के बारे में बहुत कुछ जानती थी। उसने कभी इन चीजों का गंभीर अध्ययन नहीं किया था, लेकिन इतने सालों तक उनके साथ रहने से उन सभी के साथ एक अंतरंगता विकसित हुई जो उसके चारों ओर बढ़ी और पनपी। उसके कुछ आगंतुक थे। कभी कभी स्थानीय चर्च से पादरी उसको बुलाया करता था तथा महीने में एक बार डाकिया न्यूजीलैंड से पत्र या पेंशन के पत्रों के साथ आया करता था। हर दूसरे दिन दूधवाला महिला व उसकी बिल्ली के लिए एक लीटर दूध लाया करता था और कभी कभी उसे कुछ अंडे मुफ्त मिलते थे। अंडे बेचने वाले को एक समय याद आता था जब मिस मैकेंजी अपनी समृद्धि के दिनों में उससे बड़ी मात्रा में अंडे खरीदती थी। वह एक भावुक व्यक्ति था। वह उसे बीस के दशक में एक मोहक सुंदर स्त्री के रूप में याद करता है जब वह उसकी गोल आंखों को देखा करता था। वह उसे नौ साल का अजूबा तथा उसकी सनसनी को याद करता है।
अब सितंबर था और वर्षा लगभग समाप्त हो गई थी और मिस मैकेंजी के गुलदाउदी अपने आप में आ रहे थे। उसे उम्मीद थी कि आने वाली सर्दी बहुत गंभीर नहीं होगी क्योंकि उसे ठंड को सहन करना कठिन लग रहा था। एक दिन जब वह अपने बगीचे में घूम रही थी, उसने देखा कि एक स्कूली लड़का कुटीर के बगल में ढलान पर जंगली फूलों को तोड़ रहा है। कौन है? उसने बोला। आप क्या कर रहे हैं, जवान आदमी? लड़के को घबराहट हुई और उसने पहाड़ी पर चढ़ने की कोशिश की, परंतु वह चीड़ की सुइयों पर फिसल गया और ढलान पर मिस मैकेंजी के नास्टाशयम, जलकुंभी की प्रजाति वाली वनस्पति के नदी तल पर आ गया। जब उसने पाया कि अब कोई निकास नहीं है तो उसने एक उज्जवल निहत्थी मुस्कान दी और कहा, गुड मॉर्निंग मिस। वह स्थानीय english मीडियम स्कूल से ताल्लुक रखता था और चमकीली लाल ब्लेजर तथा लाल और काली धारदार टाई पहने हुए था। सर्वाधिक विनम्र भारतीय स्कूली बच्चों के समान वह प्रत्येक औरत को मिस कहकर पुकारता था। गुड मॉर्निंग मिस मैकेंजी ने गंभीर रूप से कहा। क्या तुम मेरी फुलवारी से बाहर जाने का मन करोगे? लड़के ने नास्टाशयम पर सावधानी पूर्वक कदम रखा और डिम्पल वाले गाल और आकर्षक आंखों के साथ मिस मैकेंजी को देखा। उससे नाराज होना असंभव था। मिस मैकेंजी ने कहा, आप अतिक्रमण कर रहे हैं। हाँ मिस। रहे हैं।
और आपको इस समय स्कूल में होना चाहिए। हाँ मिस, फिर आप यहाँ क्या फूल बिन रहा हूँ मिस। और उसने फन और जंगली फूलों का गुच्छा बनाना रोक दिया। क्या आपको फूल पसंद हैं? उस महिला ने पूछा। हाँ मिस, मैं एक वनस्पति वैज्ञानिक बनने जा रहा हूँ। आपका मतलब वनस्पति शास्त्र से है? हाँ मिस।
खैर, यह असामान्य है। आपकी आयु के अधिकांश लड़के पायलट या सैनिक या शायद इंजीनियर का चाहते हैं, लेकिन आप एक वनस्पति शास्त्री बनना चाहते हैं। अच्छा अच्छा, अभी भी दुनिया के लिए उसी है, मैं देख रही हूँ। और क्या आप इन फूलों के नाम जानते हैं? यह एक बखिलों का फूल है, उसने कहा, उसे एक छोटा सुनहरा फूल दिखाते हुए। यह एक पहाड़ी रामलीला, यह एक नाम है। इसका अर्थ है पूजा या प्रार्थना। यह फूल प्रार्थना के समय चढ़ाया जाता है, लेकिन मुझे नहीं पता कि यह क्या है। उसने नर्म दिल के आकार के पत्ते का एक पीला गुलाबी फूल बाहर निकाला। नहीं मिस। ठीक है, अंदर आओ और मैं तुम्हें एक किताब दिखाती हूँ। तुम्हारा नाम क्या है? मिस मैकेंजी ने पूछा और वह अपनी किताबों में छानबीन करती रही। अनिल मिस। और तुम कहाँ रहते हो? जब स्कूल बंद हो जाता है तो मैं दिल्ली चला जाता हूँ। मेरे पिता का एक व्यवसाय है। ओह, और वह क्या है?
बल्ब का मिस, फूलों के बल्ब।
नहीं, बिजली के बल्ब, बिजली के बल्ब। जब आप घर पहुंचेंगे तो आप मुझे कुछ भेज सकते हैं। मेरे हमेशा फ्यूज होते हैं और वे बहुत महंगे होते हैं, जैसे इन दिनों सब कुछ। आह, हम यहाँ हैं। उसने शेल्फ से एक भारी पुस्तक को नीचे खींच लिया और मेज पर रख दिया। फ्लोरा हिमालयंसिस अठारह सौ बानवे में प्रकाशित और शायद भारत में एकमात्र प्रति। यह एक बहुत ही मूल्यवान पुस्तक है। अनिला किसी अन्य प्रकृतिवादी ने इतने सारे हिमालय के जंगली फूलों को रिकॉर्ड नहीं किया है।
और मैं आपको यह बता दूं, कई फूल और पौधे हैं जो अभी भी रुचिकर वनस्पतिविदों के लिए अज्ञात हैं, जो पहाड़ों के बजाय माइक्रोस्कोप के साथ अपना सारा समय बिताते हैं। लेकिन शायद एक दिन आप उसके बारे में कुछ करेंगे। हाँ मिस। क्या मैं फिर से आ सकता हूँ? अनिल ने पूछा, जैसे ही वह आखिरकार जाने के लिए उठा। अगर आपको पसंद है तो, मिस मैकेंजी ने कहा, लेकिन स्कूल के समय के दौरान नहीं। आपको अपनी पढ़ाई को क्षति नहीं पहुंचानी चाहिए। उसके बाद अनिल ने सप्ताह में एक बार मिस मैकेंजी को मिलना प्रारंभ कर दिया और लगभग हमेशा पहचान के लिए एक जंगली फूल लाया। उसने खुद को लड़के की मुलाकात के लिए तत्पर देखा और कभी कभी जब एक सप्ताह से अधिक समय बीत जाता था और वह नहीं आता था तो यह निराश और अकेलापन अनुभव करती थी और काली बिल्ली को असंतोष दिखाती थी। अनिल उसे उसके भाई की याद दिलाता था जब वह लड़का था। उनमें कोई शारीरिक समानता नहीं थी। एंड्रू भूरे बालों तथा नीली आंखों वाला था, लेकिन यह अनिल की ठत्सुकता थी, उसकी सतर्कता, उज्जवल नजर और जिस तरह से वह अलग खड़ा होता था, टांगे दूर दूर, कमर पर हाथ, आत्मविश्वास की एक तस्वीर उसे उस लड़के की याद दिला दी जिसने इन पहाड़ियों में अपनी खुद की जवानी साझा की थी। और अनिल उसे अक्सर मिलने क्यों आता था? आंशिक रूप से क्योंकि वह जंगली फूलों के बारे में जानती थी और वह वास्तव में वनस्पति विज्ञानी बनना चाहता था, और आंशिक रूप से क्योंकि उससे ताज़ा बेक्ड ब्रेड की महक आती थी और एक गंध जो उसकी अपनी दादी के पास थी, और आंशिक रूप से क्योंकि वह अकेली थी और कभी कभी बारह वर्ष का एक लड़का एक वयस्क की तुलना में अकेलेपन को बेहतर समझ सकता है, और आंशिक रूप से क्योंकि वह अन्य बच्चों से थोड़ा अलग था। अक्टूबर के मध्य तक, जब स्कूल को बंद होने में केवल एक पखवाड़ा शेष था, दूर पहाड़ों पर पहली बर्फ गिर गई थी। एक पर्वत की चोटी बाकी अन्य से ऊंची थी, नभनील नीले आकाश के विपरीत एक सफेद शिखर। जब सूर्य डूबता है तो यह शिखर नारंगी से सोने की तरह से गुलाबी से लाल रंग में बदल जाता है। वह पर्वत कितना ऊंचा है? अनिल ने पूछा। मिस मैकेंजी ने कहा, यह बारह हजार फीट से अधिक का होना चाहिए। यहाँ से लगभग तीस मील दूर, जैसे कि कौआ उड़ता है। मैं हमेशा वहां जाना चाहती थी, लेकिन वहां कोई उचित सड़क नहीं है। उस ऊंचाई पर ऐसे फूल होंगे जो आपको यहाँ नहीं मिलते हैं, नीले रंग का किरात जेंशन और बैंगनी कालम्बाइन, ज्योति एनिमोन तथा एडलवाइज। मैं एक दिन वहां जाऊंगा, अनिल ने कहा। यदि आप वास्तव में चाहते हैं तो मुझे यकीन है कि आप करेंगे। अपने स्कूल के बंद होने के एक दिन पहले अनिल मिस मैकेंजी को अलविदा कहने आया। मिस मैकेंजी ने कहा, मुझे नहीं लगता कि आप दिल्ली में कोई जंगली फूल पा सकेंगे, लेकिन आपकी छुट्टियां अच्छी हों। धन्यवाद महोदय। जैसे ही वह जाने वाला था, मिस मैकेंजी ने एकदम से फ्लोरा हिमालयंसिस, हिमालय की वनस्पतियां को उसके हाथों में पकड़ाया। तुम इसे रखो, उसने कहा, यह आपके लिए एक उपहार है, लेकिन मैं अगले साल वापस आऊंगा और मैं तब इसे देख पाऊंगा। यह इतनी मूल्यवान है। मुझे पता है यह मूल्यवान है और इसलिए मैंने इसे आपको दिया है, अन्यथा यह केवल कबाड़ वितरकों के हाथों में आ जाएगी। परंतु मिस
बहस मत करो। इसके अलावा मैं अगले वर्ष शायद यहाँ न हो। क्या आप दूर जा रही हो?
मुझे यकीन नहीं है। मैं इंग्लैंड जा सकती हूँ। उसका इंग्लैंड जाने का कोई इरादा नहीं था। उसने उस देश को तब से नहीं देखा था जब वह एक बच्ची थी और उसे पता था कि वह युद्ध के बाद के ब्रिटेन के जीवन के अनुकूल नहीं और मेपल्स और देवदार के पेड़ों के मध्य इन पहाड़ियों में था पाएगी। उसका घर ओक लड़के ने अपनी बांह के नीचे किताब दबा ली, अपनी टाई को सीधा किया, ध्यान से अकड़कर खड़ा हो गया और कहा, अलविदा मिस मैकेंजी। यह पहली बार था जब उसने उसका नाम लिया था। सर्दियां समय से पहले आ गई और साथ में तेज हवाएं, वर्षा तथा ओलावृष्टि लाई तथा शीघ्र ही बगीचे में तथा पहाड़ी पर फूल नहीं थे। बिल्ली भी घर के अंदर रहने लग गई तथा मिस मैकेंजी के बेड के पैर के पास बैठी रहती थी। मिस मैकेंजी ने खुद को अपने सभी पुराने शॉलों तथा मफलरों में लपेट लिया, लेकिन फिर भी उसे ठंड लग रही थी।
उसकी उंगलियां इतनी सख्त हो गई थी कि उसे पके हुई बीन्स के डिब्बे को खोलने में लगभग एक घंटा लग गया।
और फिर बर्फबारी होने लगी तथा दूधवाला कई दिनों तक नहीं आया। डाकिया उसके पेंशन के कागजात के साथ पहुंचा, लेकिन वह उन्हें शहर में बैंक तक ले जाने के लिए बहुत थकी हुई महसूस कर रही थी। वह अधिकांश समय बिस्तर पर ही बिताती थी। वही सबसे गर्म जगह थी। वह अपनी पीठ के पीछे गर्म पानी की बोतल रखती थी तथा बिल्ली उसके पांव को गर्म रखती थी। वह बिस्तर पर लेटी वसंत और गर्मियों के महीनों के सपने देखती थी। तीन महीनों के समय में प्रिमोसिस बाहर आ जाएंगे और वसंत के आने के बाद लड़का भी वापस आ जाएगा। एक गर्म पानी की बोतल फट गई और बिस्तर पानी से भीग गया। कई दिनों तक धूप न निकलने के कारण कंबल गीला रहा। मिस मैकेंजी को सर्दी लग गई और उसे ठंडे असुविधाजनक बिस्तर पर ही रहना पड़ा। वह जानती थी कि उसे बुखार है, लेकिन उसके पास थर्मामीटर नहीं था जिससे वह तापमान माप सकती। उसे सांस लेने में भी कठिनाई हो रही थी। एक रात तेज हवा चली और खिड़की खुल गई और पूरी रात तेज शोर करती रही। मिस मैकेंजी ठटकर खिड़की बंद करने के लिए बहुत कमजोर थी और हवा ने वर्षा और ओलावृष्टि को कमरे में ला दिया। बिल्ली बिस्तर पर चढ़ गई और उसकी मालकिन के गर्म शरीर के साथ सटकर सो गई। लेकिन सुबह तक उस शरीर ने अपनी गर्मी खो दी थी और बिल्ली ने बिस्तर छोड़ दिया और फर्श को खरोचना शुरू कर दिया। खुली खिड़की के माध्यम से जैसे ही सूर्य के प्रकाश की एक धारा कमरे में पहुंची, दूधवाला भी आ पहुंचा। उसने दरवाजे पर रखी बिल्ली की तश्तरी में कुछ दूध डाला और बिल्ली खिड़की से नीचे छलांग लगाकर दूध पीने के लिए आ गई। दूधवाले ने मिस मैकेंजी का अभिवादन किया, लेकिन उसे कोई जवाब नहीं मिला। उसकी खिड़की खुली थी और वह हमेशा उसे सूर्योदय से पहले उठने वाली जानता था, इसलिए उसने खिड़की में से उसे फिर से बुलाया, लेकिन मिस मैकेंजी ने कोई उत्तर नहीं दिया। वह दूर पहाड़ पर चली गई थी जहां नीले रंग का किरात तथा बैंगनी रंग का कालमबाइन उगता था।